हेलो बच्चों, मैं सफी सर आप सबका स्वागत करता हूं आपके चैनल Aafiya chemistry point में। आप सभी को नमस्ते। आज की वीडियो में आप लोग को क्या करने वाले हैं, gk/gs के 10 ऐसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ आंसर बतलाने वाले हैं जो आपके बिहार SSC इंटर स्तरीय परीक्षा 2023-24 के लिए क्या है। ये दसों क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सारा क्वेश्चन जो है पिछले वर्षों का क्वेश्चन है, यानी बिहार एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है और वही क्वेश्चन आप लोग को बतला रहे हैं जो आपके बिहार SSC इंटर स्तरीय परीक्षा 2023-24 के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। इन दसों gk/gs का क्वेश्चन जो है आप लोग को करना क्या है, पूरी ईमानदारी के साथ कंप्लीट करना है, क्योंकि आज आप लोग को आंसर के साथ बतलाएंगे। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन देख लीजिए। पहला क्वेश्चन आपका क्या है, नौसेना का पूर्वी कमान कहाँ है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, आप लोग को डायरेक्ट आंसर बतलाएंगे। ठीक है, चलिए ज्यादा आप लोग का समय नहीं लेंगे। तो नौसेना का पूर्वी कमान कहाँ है, तो आप सबको मालूम होना चाहिए विशाखापत्तनम, याद रखना इसका आंसर। ठीक है, तो बी जो है ना सही जवाब हो जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन देख लीजिए। दूसरा क्वेश्चन आपका क्या है, दूसरा क्वेश्चन आपका है नंदनकानन अभयारण्य किस लिए प्रसिद्ध है। चार ऑप्शन आपका दिया हुआ है, तो सी इसका सही जवाब हो जाएगा, सफेद बाघ के लिए प्रसिद्ध है। नंदनकानन अभयारण्य किस लिए प्रसिद्ध है, तो सफेद बाघ के लिए प्रसिद्ध है, यानी सी क्वेश्चन नंबर दो का सी जो है ना राइट आंसर है। ठीक है, और ये सारा क्वेश्चन जो है बिहार एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, ये सारा क्वेश्चन जो है बिहार एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन जो है क्वेश्चन बैंक से हम सेलेक्ट किए हैं और वही क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं जो बिहार SSC इंटर स्तरीय परीक्षा 2023-24 के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। इन दसों क्वेश्चन का आंसर जो है ना पूरी ईमानदारी के साथ आप लोग को कंप्लीट करना है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तीन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर तीन आपका क्या है, यूएनओ का मुख्यालय कहाँ है, तो आप सबको मालूम होना चाहिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए न्यूयॉर्क हो जाएगा। ठीक है, याद रखना न्यूयॉर्क हो जाएगा, यूएनओ का मुख्यालय, तो उसका राइट आंसर ए हो जाएगा। चलो चलिए क्वेश्चन नंबर तीन भी कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर चार, भारत में सबसे ऊंचा दरवाजा कौन सा है, तो सबको मालूम है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, बुलंद दरवाजा सही जवाब है इसका। ठीक है, चार ऑप्शन दिया हुआ है, इन चारों में से क्या हो जाएगा, बुलंद दरवाजा। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर पांच आपका क्या है, विश्व के किस देश, देश को चीनी का कटोरा कहा जाता है। विश्व का जो है ना किस देश को चीनी का कटोरा कहा जाता है, तो क्यूबा को चीनी का कटोरा कहा जाता है। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर छह देख लीजिए। उड़ीसा का पूरा नाम क्या था, तो उत्कल, यानी इन यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, इन चारों में से राइट क्या हो जाएगा, उत्कल सही जवाब हो जाएगा। उड़ीसा का पूरा नाम क्या था, तो उत्कल। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सात, एड्स रोग किसके द्वारा फैलता है, तो सी वायरस, यानी सी जो है बिल्कुल सही जवाब है, तो वायरस हो जाएगा इसका राइट आंसर। ठीक है, तो आज आप लोग को क्या कर रहे हैं, फटाफट आंसर बतला रहे हैं। ठीक है, ऑप्शन पढ़ेंगे काफी ज्यादा टाइम लग जाएगा और आप वीडियो काफी ज्यादा लॉन्ग हो जाएगा और आप लोग को खुद अच्छा नहीं लगेगा, तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, फटाफट आंसर आप लोग को बता रहे हैं ताकि जो है आप लोग को अच्छा लगे। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ, हल्दी पौधों के किस भाग से प्राप्त की जाती है। हल्दी जो है पौधों के किस भाग से प्राप्त की जाती है, तो तना, यानी बी इसका सही जवाब हो जाएगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर नौ, ग्रीन हाउस किस पदार्थ का बना होता है? तो कांच का बना होता है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। तो आज की वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, शरीर में रुधिर का भंडार है तो तिल्ली, इसका सही जवाब हो जाएगा। ए क्या हो जाएगा? ए इसका सही जवाब हो जाएगा, तिल्ली जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। शरीर में रुधिर का भंडार है तिल्ली, ठीक है। तो इस प्रकार से आज आप लोग को क्या किए हैं, gk/gs के 10 ऐसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ आंसर बतलाए हैं। और ये सारा क्वेश्चन जो है पिछले वर्ष का क्वेश्चन है, क्वेश्चन बैंक से सिलेक्ट किया हुआ क्वेश्चन है और वही क्वेश्चन सेलेक्ट किया हुआ है जो आपके बिहार SSC इंटर स्तरीय परीक्षा 2023-24 के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। इन दसों gk/gs का क्वेश्चन आप लोग को करना क्या है, पूरी ईमानदारी के साथ कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है ना gk/gs के 10 महत्वपूर्ण प्रश्न, पिछले वर्षों का प्रश्न, ये सारा क्वेश्चन जो है बिहार एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। और ये क्वेश्चन जो है बिहार SSC इंटर स्तरीय परीक्षा 2023-24 के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो चलिए आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, और जो हमारे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।